Hello children, Ruchira class six के सप्तम पाठ बकस्य प्रतिकार का हिंदी अनुवाद मैं आपको इसमें समझा रही हूँ। बकस्य, बक, बक का मतलब बगुला होता है, सा या जहाँ पे लग जाता है वहां का की के लगाते हैं, यानी कि बगुले का प्रतिकार। प्रतिकार का मतलब होता है बदला। बकस्य प्रतिकारः, बगुले का बदला। एकस्मिन वने, जिसमें एक ही मात्रा लग जाती है वहां पर में लगाते हैं। एक वन में शृगालः बकः च निवसतः सम। शृगाले का मतलब सियार होता है, बके का मतलब बगुला होता है, और जहां ये चा लगा हुआ होता है इसका मतलब होता है और। सियार और बगुला रहते थे। तयो मित्रता आसीत, आसीत का मतलब होता है था, थी या था, उन दोनों में मित्रता थी। एकदा प्रातः शृगालः बकम अवदत, अवदत का मतलब होता है बोला। एक दिन प्रातः सियार ने बगुले से कहा या बगुले से बोला, मित्र स्वः, इस वाले स्वः का मतलब होता है आने वाला कल। त्वम तुम, मया मेरे, सह का मतलब होता है साथ। भोजनम कुरु, कल तुम मेरे साथ भोजन करो। शृगालस्य ये सा या आए तो का लगेगा। निमंत्रणेन बकः प्रसन्नः अभवत, अभवत का मतलब होता है हो गया। सियार के निमंत्रण से, जहां पर ये एन लगा हुआ होता है वहां से लगाते हैं। सियार के निमंत्रण से बका मतलब बगुला प्रसन्न हो गया। अग्रिमे दिने सह भोजनाय शृगालस्य निवासम आगच्छत। जहां पर आय लगा हुआ होता है वहां के लिए लगाते हैं। तो इसका मतलब क्या होगा, अगले दिन। अग्रिमे का मतलब है अगले, अगले दिन सह का मतलब होता है वह, वह भोजन के लिए सियार के घर गया। कुटिल स्वभावः शृगालः स्थाल्यां बकाये क्षीरोदनम अयच्छत। कुटिल स्वभाव वाले सियार ने, स्थालियम का, स्थालयाम का मतलब है थाली में, थाली में बकाये का मतलब है बगुले के लिए, और क्षीरोदनम कहते हैं खीर को, खीर दी, या अयच्छत का मतलब है दी। जहां पर भी आ लगा हुआ होता है, अवदत अभी आपने देखा, अभवत ये देखा आपने, अगच्छत ये देखा, तो ये भूतकाल होता है।
तो इसलिए आयच्छत का मतलब दी। बकम अवदच्च, और बगुले से कहा, अवदत का मतलब होता है बोला या कहा। मित्र अस्मिन पात्रे, आवाम का मतलब होता है हम दोनों। अधुना अब सहैव, सहैव का मतलब होता है साथ ही, खादावह खाते हैं। मित्र इस पात्र में हम दोनों अब साथ ही खाते हैं। भोजन काले बकस्य चंचुः स्थालितः भोजन ग्रहणे समर्था न अभवत। भोजन के समय पर बकस्य का मतलब क्या हुआ? बगुले की, और चंचु कहते चोंच। भोजन के समय बगुले की चोंच स्थालित थाली से भोजन ग्रहण करने में समर्थ नहीं हुई। अभवत का मतलब होता है हुई। अतः इसलिए बकः बगुला केवलम केवल क्षीरोदनम आपश्यत, इसलिए बगुले ने केवल खीर को देखा। आपश्यत का मतलब होता है देखा। शृगालः तु सर्वं क्षीरोदनम आभक्ष्यत। आभक्ष्यत का मतलब है खाली। सियार ने ही सारी खीर खा ली। अगर आप आ को ध्यान में रखेंगे तो आपको अर्थ निकालने में और फिर रूप याद करने में बहुत सुविधा होगी। शृगालेन वंचितः बकः आचिंत्यत, आचिंत्यत सोचा। सियार से ठगे जाने पर, वंचिता का मतलब ठगे जाने पर बगुले ने सोचा। यथा अनेन मया सह व्यवहार कृतः, यथा का मतलब जैसा, जैसा इसने मेरे साथ, सह का मतलब साथ होता है, व्यवहार किया है, तथा का मतलब वैसा ही, अहम मैं, अपि भी, तेन इसके सह साथ, व्यवहारिष्यामि मैं भी इसके साथ ऐसा ही व्यवहार करूँगा। जिसमें इश्यामी लगा होता है, ये रूप चलते हैं तो वो भविष्य काल होता है। तो व्यवहार, व्यवहारी शयामी का मतलब व्यवहार करूँगा। एवं इस प्रकार चिंतयित्वा सोचकर सह वह शृगालम अवदत, उसने सियार से कहा, मित्र त्वम अपि स्वः सायं मया सह भोजनम करिष्यसि। करिष्यसि, अब ये भूतकाल, ये भविष्य काल चल रहा है, करोगे। तुम भी, अपि का मतलब भी होता है, स्व का मतलब आने वाला कल, तुम भी कल मेरे साथ शाम को भोजन करोगे। बकस्य का मतलब बगुले का, निमंत्रणेन शृगालः प्रसन्नः आभवत। आभवत हो गया। बगुले के निमंत्रण से श्रृगाल यानी कि सियार प्रसन्न हो गया। यदा शृगालः सायं बकस्य निवासं भोजनाय आगच्छत्। यदा का मतलब होता है जब। जब सियार शाम को बगुले के घर भोजन के लिए जहाँ आए लग जाता ना, वहाँ के लिए होता है, भोजन के लिए गया, तदा तब बकह बगुले ने संकीर्ण मुखे, संकीर्ण मुख का मतलब जिसका मुंह छोटा था, कलशे यानी कि कलश में, जिसे सुराही जैसे ये है ना, इसका छोटा मुंह है, ये यहाँ पर देख रहे हैं आप। क्षीरोदनम, क्षीरोदनम का मतलब खीर, अयच्छत दी। तब बगुले ने छोटे मुंह वाले कलश में खीर दी। शृगालम च अवदत, और सियार से कहा, अवदत का मतलब कहा, मित्र, आवाम का मतलब क्या होता है, हम दोनों, अस्मिन पात्रे सहैव भोजनम कुर्वः, हम दोनों इस पात्र में एक साथ भोजन करते हैं। बकः कलशात चंचु चंचवा क्षीरोदनम आखादत, बगुले ने कलश में से चोंच से, चंचवा का मतलब चोंच से खीर खा ली। आखादत है खाली, भूतकाल हो गया। परंतु शृगालस्य मुखम कलशे न प्राविशत, परंतु सियार का मुंह कलश में नहीं गया। अतः इसलिए बकः सर्वम क्षीरोदनम आखादत, इसलिए बगुले ने ही सारी खीर खाली, आखादत खाली। शृगालः च केवलम ईर्ष्या आपश्यत, श्रृगाल का मतलब क्या है, सियार, और सियार केवल ईर्ष्या से देखता रहा। शृगालः बकम प्रति यादृशं व्यवहारम् अकरोत्, बकः अपि शृगालं प्रति तादृशं व्यवहारं कृत्वा प्रतिकारम् अकरोत्। सियार ने बगुले के प्रति यादृशम का मतलब है जिस प्रकार का व्यवहार किया, बगुले ने भी, अपि का मतलब क्या होता है भी, बगुले ने भी सियार के प्रति तादृशम का मतलब उसी प्रकार का, उसी प्रकार का व्यवहार करके, प्रतिकारम का मतलब क्या होता है बदला, बदला ले लिया। उक्तम अपि कहा भी गया है, आत्म दुर्व्यवहारस्य फलम भवति दुखदम। अपने आत्म का मत, आत्म का मतलब है अपने, अपने व्यवहार, दुर्व्यवहारम का मतलब बुरे व्यवहार का, अपने बुरे व्यवहार का फल दुखद होता है यानी कि दुखदाई होता है। तस्मात् सद व्यहर्तव्यम मानवेन सुखैषिणा। सुखैषिणा का मतलब है सुख चाहने वाले। इसीलिए सुख चाहने वाले व्यक्तियों को हमेशा मनुष्यों से सद्व्यवहार ही करना चाहिए। I hope कि आपको ये लेसन का अनुवाद अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैं इसकी एक्सरसाइज की अभ्यास की भी वीडियो बनाऊंगी। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ आप लाइक और शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब भी करिए।